Munger विश्वविद्यालय के यूट्यूब पर चलाए जा रहे इस ई एजुकेशन पर विधि छात्रों का स्वागत है। LL.B. Part one semester one. हमारे जो छात्र सेमेस्टर वन का एग्ज़ाम देने वाले हैं, जो वास्तव में लॉकडाउन के पीरियड आरंभ होने से पहले ही तैयारी में थे एग्ज़ाम देने के लिए, लेकिन परिस्थितियाँ व्यक्ति और उसकी सोच पर हावी होती हैं। काल के हाथ की कठपुतली हैं हम और आप। यहां पर आकर सभी लोग प्रकृति से हार जाते हैं। नेचर गॉड है, नेचर ही सब कुछ है, इसलिए नेचर से प्यार करने की चाह उत्पन्न कीजिए और उससे प्यार कीजिए, तभी हम प्रकृति का संरक्षण कर सकते हैं। और प्रकृति का संरक्षण करेंगे तो मेरा भी संरक्षण होगा, आपका भी होगा, समस्त विश्व का होगा। इसलिए पाँच जून को हम लोगों ने पर्यावरण दिवस मनाया। वृक्ष लगाने की संकल्पना को साकार करने के लिए एक कदम और आगे बढ़ाया। खैर, ये बातें हैं दिल में और सभी के दिल में है, आवश्यकता है उसे पूर्ण रूप देने की। अभी तक जूरिस्प्रूडेंस के ऊपर मैंने तीन क्लास दिया है। श्रीमती पुष्पा गुप्ता भी क्लास दे रही हैं जूरिस्प्रूडेंस के ऊपर, उनको भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है। आप लोग की पढ़ाई अच्छी चल रही है, जो क्लासेस चल रहे हैं उनको बार बार सुनिए, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ बातें समझी जाती है, बोली नहीं जाती है। आज हम लोग एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जिस टॉपिक पर हम लोगों ने क्लास में गहन अध्ययन किया है, स्वामित्व और आधिपत्य, ऑनरशिप एंड पोजेशन। इस पर बृहद चर्चा हमने किया था, लेकिन आज हमारे सामने एक प्रश्न है कि आधिपत्य किसको कहते हैं, पोजेशन क्या है, कब्जा कैसे स्थापित होता है और कब्जा की संकल्पना विधि के क्षेत्र में क्या महत्वपूर्ण योगदान देती है या महत्व रखती है।
कब हम मानेंगे कि कब्जा है? कब्जा के क्या-क्या एसेंशियल एलिमेंट होते हैं? तो कब्जा को समझने के पहले मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं स्वामित्व पर, ऑनरशिप पर, कि किसी भी वस्तु पर किसी व्यक्ति का जो अधिकार होता है, कानूनन अधिकार, मैं अधिकार की बात कर रहा हूं, किसी भी वस्तु पर किसी व्यक्ति का जो कानूनन अधिकार होता है यह स्वामित्व कहलाता है। यानी स्वामित्व एक कानूनी अधिकार है और जो भी लीगल राइट है, यह मैं पहले भी बता चुका हूं, जो भी लीगल राइट है प्रोटेक्टेड बाय लॉ। ये जो स्वामित्व होता है ये एक अधिकार है, एक हित है उस वस्तु में, उस व्यक्ति का कानून की नजर में। तो अगर किसी व्यक्ति के पास किसी वस्तु पर कोई स्वामित्व है तो उसको अधिकार प्राप्त हुआ। किस चीज का? ध्यान देंगे, किस चीज का अधिकार प्राप्त हुआ? पहला अधिकार उसको प्राप्त हुआ उस संपत्ति के यूज का, उपयोग का। उप, उसके उपयोग में किसी प्रकार की कोई बाधा दूसरा आदमी उत्पन्न नहीं कर सकता है, या यूं कह लीजिए कि उसके उपयोग का इनडेफिनिट राइट है उसके पास। दूसरा क्या अधिकार मिला उसको? दूसरा अधिकार यह मिला कि वह उसका बैन कह सक, कर सकता है, डिस्पोज ऑफ कर सकता है। तो डिस्पोजिशन के संबंध में उसको राइट मिला जिस पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। बैन करने के व्यवहार में किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध उसको नहीं है। वो चाहे बेचे, वो चाहे गिरवी रख दे, वो चाहे मॉर्गेज रख दे, वो चाहे दान कर दे, उसकी इच्छा, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। और तीसरा है कि ये अधिकार कितने दिन तक, ये स्वामित्व का अधिकार कितने दिन तक, फॉर अनलिमिटेड पीरियड। तो तीन बात आ गई, इनडेफिनिट यूजेस का अधिकार, किसी प्रकार के रिस्ट्रिक्शन के बिना बैन का अधिकार, डिस्पोज ऑफ का अधिकार और पीरियड के संबंध में अनलिमिटेड राइट। ये तीन इंपॉर्टेंट राइट है किसी भी व्यक्ति को किसी संपत्ति पर स्वामित्व के रूप में, ऑनरशिप के रूप में। इस पर मैंने विशद चर्चा किया था, ऑनरशिप क्या है, कैसे अर्जित होता है, बहुत सारी बातें हमने की थी। हमारा प्रश्न आज का यह है कि what is possession and what are the essential element of a possession. Possession को हिंदी में, पोजेशन याद है ना, P O double S E double S I O N, possession, कब्जा, आधिपत्य। इसके विषय में कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति का किसी संपत्ति पर जो भौतिक अधिकार होता है, जो भौतिक नियंत्रण होता है, फिजिकल कंट्रोल होता है, that is possession. इसको हम लोग कब्जा कहते हैं। अब सवाल यह उठता है कि कब्जा प्रथम दृष्टिया अगर आप देखें तो आमतौर पर यह माना जाता है कि जिस व्यक्ति के कब्जे में जो संपत्ति है वो उसी की है, उसी की है मतलब उसका मालिक वही है। मैं इस पर एक छोटी सी बात आपको याद दिलाऊंगा, क्लास में भी मैंने बताया था कि अगर हम लोग सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट पर चले जाते हैं तो वहां सेक्शन 27 में बात हुई थी और कहा गया था कि nemo dat quod non habet, no one can convey better title than he himself has. कोई भी वह नहीं दे सकता जो उसके अधिकार में नहीं है। आप देखते हैं इस तरह का बहुत केसेस आता है कि एक आदमी मोटरसाइकिल लेके जा रहा था, पुलिस ने पकड़ा, कागज मांगा, बोला कागज नहीं है मेरे पास, घर में है, फलाना है, ढिकाना है, अपना बहाना बनाया। पुलिस ने पकड़ा, बोला साहब इस नंबर की गाड़ी तो चोरी हुई थी, आपने कहां से लिया? बोला मिस्टर एक्स से लिए। मिस्टर एक्स को पकड़ा गया, मिस्टर एक्स ने कहा कि हां हमने इस गाड़ी को चुराया था और चुरा करके मैंने वाई को बेच दिया। तो वाई के पास वही राइट जाएगा जो उस चोर के पास था। क्यों? क्योंकि no one can convey a better title than he himself has.
तो कहने का मतलब यह हुआ कि कब्जा किसी भी वस्तु पर, किसी भी संपत्ति पर प्रथम दृष्टिया यह प्रमाण प्रमाणित करता है कि उसका उस संपत्ति पर अधिकार है, स्वामित्व है, लीगल राइट है, वह उसका मालिक है, वह उसका बैन कर सकता है, उसको बेच सकता है, उसका कोई भी यूज कर सकता है। लेकिन मैं यहां पर उस बात की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ इस बात की बात कर रहा हूं कि पोजीशन क्या है। तो पोजीशन एक भौतिक नियंत्रण है किसी भी संपत्ति पर। तो कहता है कि क्या हम इस बात को मान लें कि जिस आदमी का कब्जा है उसी आदमी का स्वामित्व है? बोला मैं इस पर बाद में चर्चा करूंगा, लेकिन यह बात पक्का है कि प्रथम दृष्टया जिस आदमी का कब्जा है वह उसका स्वामी माना जाता है। यह प्राइमा फेसी एविडेंस है ऑनरशिप का। तो यह पक्का हो गया कि कब्जा किसी भी संपत्ति पर एक भौतिक नियंत्रण है और उस नियंत्रण के द्वारा वह व्यक्ति उस संपत्ति पर अपना प्रत्यक्ष तौर पर या अप्रत्यक्ष तौर पर नियंत्रण रखा है और उसका उपयोग कर रहा है। वह संपत्ति का स्वामी है या नहीं है, इस बात से यहां कोई मतलब नहीं है। मतलब इस बात से है कि what is possession, what is कब्जा। तो कब्जा यही है कि किसी संपत्ति पर उसका भौतिक नियंत्रण है। तो इसका मतलब यह हो गया कि कब्जा किसी भी संपत्ति पर एक प्रभावी और भौतिक नियंत्रण का प्रमाण है जो प्रत्यक्षता दिखाई पड़ता है। ध्यान देंगे, ऑनरशिप दिखाई नहीं पड़ता है, स्वामित्व का कोई स्वरूप नहीं होता है, लेकिन कब्जा का स्वरूप होता है जो दिखाई पड़ता है कि फलाने व्यक्ति के हाथ में फलानी संपत्ति का कब्जा है। इसके ऊपर बहुत सारे विद्वानों ने अपनी अपनी डिफिनीशन दी है। आप दो तीन डिफिनीशन देंगे, उसके बाद कंक्लूजन दिखा देंगे, इंट्रोडक्शन आपका हो जाएगा। मैंने इस पर लंबा डिस्कशन किया है। अब हम लोग इसके दूसरे पार्ट पर आते हैं, what are the essentials of a valid, valid शब्द हटा दीजिए, what are the essentials of a possession.
सेविग्नी का नाम याद होगा आपको, जूरिस्ट है। तो सेविग्नी ने कहा कि ये जो आधिपत्य है, कब्जा है, इसके दो एलिमेंट हैं, यानी दो तत्वों से मिलकर के इसकी रचना हुई है। कौन सा दो तत्व? पहला का नाम दिया उसने कॉर्पस पोजिशनिस। क्या नाम दिया? कॉर्पस पोजिशनिस। और दूसरा नाम दिया एनिमस डोमिनी। दो शब्द उसने दिया, कॉर्पस पोजिशनिस और दूसरा दिया एनिमस डोमिनी। कॉर्पस पोजिशनिस का मतलब होता है किसी भी संपत्ति पर भौतिक नियंत्रण, इस प्रकार का नियंत्रण कि दूसरा व्यक्ति उसका प्रयोग ना कर सके, यानी बाहरी व्यक्ति के प्रयोग को प्रतिबंधित कर देना, रोक देना, उसका सिर्फ हम ही उपयोग करेंगे। ये प्रभावी नियंत्रण हुआ, भौतिक रूप से प्रभावी नियंत्रण हुआ उस संपत्ति पर उस व्यक्ति का जिसने उस पर अपना आधिपत्य जमा रखा है। दूसरा है एनिमस डोमिनी। इसका मतलब होता है मानसिक इच्छा, यानी कि आपके दिल में, आपके मस्तिष्क में यह इच्छा, आकांक्षा, अपेक्षा हो कि संपत्ति का उपयोग हम ही करेंगे स्वामी के रूप में, दूसरे को नहीं करने देंगे। ध्यान दीजिएगा, इसी बात को हॉलैंड ने, प्रोफेसर हॉलैंड ने कहा, शब्द वही है, उसने इसको कहा कॉर्पस एनिमस। रियल में इंग्लैंड में जिसको हम लोग कॉर्पस पोजिशनिस कह रहे हैं, सेविग्नी कह रहा है, उसको हॉलैंड ने इंग्लैंड में कहा कॉर्पस। अर्थ वही है, भौतिक नियंत्रण, बाह्य हस्तक्षेप को प्रतिबंधित करना। और दूसरा शब्द दिया एनिमस।
मानसिक नियंत्रण मानसिक इच्छा के द्वारा, यानी हमारी मानसिक रूप से भी हम तैयार हैं कि हम इसी का, हम इसका उपभोग करेंगे, दूसरा आदमी नहीं कर सकता है, दूसरा आदमी करेगा तो उसको प्रतिबंधित करेंगे, यानी मेरे में क्षमता होनी चाहिए। भौतिक नियंत्रण के लिए भौतिक क्षमता भी होनी चाहिए। इस तरह से आप देखेंगे कि सेविग्नी साहब के द्वारा दिया हुआ एलिमेंट हो या प्रोफेसर हॉलैंड के द्वारा दिया गया एलिमेंट हो, तो एलिमेंट दो हमारे सामने आया। एक को हम कहते हैं भौतिक नियंत्रण, जिसको कॉर्पस कहते हैं, और दूसरे को हमने कहा मानसिक इच्छा या संकल्प, जिसको एनिमस कहा। इस दोनों को आपको डिफाइन कर लेना है। भौतिक नियंत्रण में आपका प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से उस संपत्ति पर नियंत्रण होना चाहिए जिस पर आपने कब्जा बनाया है। प्रभावी नियंत्रण का मतलब क्या होता है? प्रभावी नियंत्रण को समझिए आप। एक होता है कि भौतिक कब्जा है लेकिन प्रभावी नियंत्रण नहीं है। मेरा आम का बगीचा है, मेरा है, कब्जा भी है, लेकिन क्या होता है कि रात में चोर उससे आम चुरा लेता है। बात समझिए, प्रभावी नियंत्रण नहीं है आपका आम के बगीचा पर। तो प्रभावी नियंत्रण होना चाहिए। प्रभावी नियंत्रण के अंतर्गत यह तथ्य आता है कि कब्जा के साथ साथ बाहरी हस्तक्षेप को रोकना, और ये दोनों मिलकर के भौतिक नियंत्रण यानी कॉर्पस को पूरा करता है। मानसिक इच्छा की जब बात करते हैं, एनिमस की बात करते हैं, तो मस्तिष्क में यह इच्छा होनी चाहिए कि हम इसके कब्जादार हैं, हम इस पर कब्जा बनाए रहेंगे। मतलब ऐसा हुआ ना कि आज कब्जा कर लिए फिर भूल गए। ठीक है, कब्जा बना हुआ है, कोई आदमी नहीं आ रहा है, लेकिन वो भौतिक नियंत्रण रहा, हमारी मानसिक इच्छा नहीं रही। एक किराएदार एक मकान मालिक के यहां मकान किराए पर लेता है, उस मकान में रहता है, और जितने दिन वो उस मकान में रहता है किराएदार के रूप में ही सही, वो दोनों तत्व उसके साथ रहता है, कॉर्पस एनिमस। क्योंकि जितने दिन वो रहता है वो ये समझ के रहता है कि ये इस पर मेरा प्रभावी नियंत्रण है, और मानसिक इच्छा भी यही है, साफ सुथरा अच्छे ढंग से रखता है। क्यों? उसको लगता है ये मेरा कब्जा है, हम इसका उपयोग कर रहे हैं स्वामी के रूप में।
तो इसलिए मानसिक इच्छा भी उतनी ही जरूरी है, मानसिक संकल्प भी उतना ही जरूरी है। बिना मेंटल कंसेंट और डिजायर के ये एलिमेंट पूरा नहीं होगा, पोजेशन कंप्लीट नहीं होगा। इसलिए पोजेशन तभी कंप्लीट माना जाएगा जबकि दोनों एलिमेंट मिल जाए। इस दोनों एलिमेंट को हम डील करेंगे बृहत रूप में, एग्जाम्पल देकर के अच्छे ढंग से लिखेंगे। चंद बातें मैं इस पर और बता दूं कि ये जो कब्जा होता है ना, ये भी दो प्रकार का होता है, जरा ध्यान देंगे। यूं तो कई प्रकार का होता है, लेकिन दो मुख्य बात मैं बताने जा रहा हूं। एक को हम लोग विधिता कब्जा कहते हैं, पोजेशन इन लॉ या पोजेशन अकॉर्डिंग टू लॉ, और दूसरा है तथ्येन कब्जा, पोजेशन इन फैक्ट। अगर आप उस मकान के स्वामी भी हैं और आप उस मकान में रह रहे हैं तो इसको क्या कहेंगे? पोजेशन इन लॉ। और आप उसके स्वामी नहीं हैं लेकिन आप उस पर कब्जा बना करके भौतिक और मानसिक रूप से रह रहे हैं तो पोजेशन इन फैक्ट। देखिए, ये जो कब्जा होता है ना, इसको एक्वायर कैसे किया जाता है? बड़ी साधारण और सरल बात है। आज के इस सामाजिक परिवेश में ये चीजें आपको बृहत रूप में देखने को मिलेंगी। इसका तरीका है पहला, कैसे एक्वायर होगा? By taken. टेकन मतलब जिसके कब्जा में संपत्ति है उससे हम बगैर उसकी इच्छा के ले लिए, कब्जा हो गया। टेकन, आपने लिया, उसने दिया नहीं। दूसरा तरीका बाय रिसीव। बाय रिसीव मतलब उससे आपने प्राप्त किया, यानी जिसका कब्जा था उसने आपको दिया अपनी स्वीकृति से। दो तरीका हो गया ना एक्वायर होने का। तीसरा तरीका भी है बाय लॉ।
कानून के आदेश के द्वारा किसी संपत्ति पर आपको कब्जा दिलाया गया तो वो जो कब्जा आप प्राप्त करते हैं बाय लॉ करते हैं। तो ये तीन प्रकार से कब्जा का अर्जन होता है, एक्वायर किया जाता है पोजीशन को। इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि कब्जा पर जब आप बात करेंगे, क्वेश्चन मान लीजिए यही है कि what is possession and what are the elements of possession, बहुत छोटा क्वेश्चन हो जाता है। तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा हम लोग स्वामित्व को भी बता देंगे, फिर कब्जा को बताएंगे, फिर कब्जा के एलिमेंट पर डिस्कस करेंगे, उसी बीच में कब्जा को जब बताएंगे तो बता देंगे एक्वायर्ड कैसे किया जाता है, एलिमेंट पर डिस्कशन करेंगे और लास्ट में कंक्लूजन में स्वामित्व और ऑनर्स पोजीशन में रिलेशन पर भी थोड़ा प्रकाश डाल देंगे। मैंने बताया आपको कि कब्जा प्रथम दृष्टया प्रमाण होता है, किसका? स्वामित्व का। और जो कब्जा धारक है उसको तब तक स्वामी माना जाएगा जब तक कि मूल स्वामी अपना अधिकार प्रमाणित ना कर दे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि जिस व्यक्ति के पास कब्जा है, पोजीशन है, आधिपत्य है, वह उसका स्वामी माना जाता है। और उस व्यक्ति को छोड़कर, किस व्यक्ति को छोड़कर? जो उसका ओरिजिनल ऑनर है, उस व्यक्ति को छोड़कर पूरे विश्व के नजर में उसका टाइटल बेटर होता है, क्योंकि कब्जा में है। और अगर उसका ओरिजिनल स्वामी भी वहां आएगा और कहेगा कि यह मेरी जमीन है, यह मेरी संपत्ति है, और कब्जाधारी अगर नहीं मानता है तो उस ओरिजिनल ऑनर को भी कोर्ट का दरवाजा खटखटाना होगा और अपने ऑनरशिप को प्रूफ करना होगा before the court of law. और देखिए कितनी विडंबना है, जमीन मेरी, कब्जा आपने कर लिया, मैं जाकर के आपसे बोल रहा हूं, आप बोले नहीं साहब मेरी जमीन है, और अब हमको अपने ही स्वामित्व को प्रमाणित करने के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ता है। इसका मतलब यह हो गया कि स्वामित्व का प्रतिबिंब कौन है? कब्जा। कैसे पता चलता है कि कोई आदमी किसी संपत्ति का स्वामी है? उसका कब्जा। यानी कब्जा वास्तव में देखा जाए तो ये एक्चुअल एविडेंस है कि ये आपकी जमीन है। तो फिर स्वामित्व क्या है? बात समझिए, अगर मैं ये कह रहा हूं कि कब्जा एक्चुअल एविडेंस है, वास्तविक तथ्य है, वास्तविक प्रमाण है कि आपकी जमीन है, तो फिर ऑनरशिप क्या है? तो कहता है ownership is a legal recognition, यह विधिता मान्यता है, यानी कानून की दृष्टि में यह मान्यता है, यह माना जाता है कि यह जमीन आपकी है, लेकिन वास्तव में जिसका कब्जा है वो प्रमाणित हो रहा है प्रथम दृष्टि आप देखते ही, अरे साहब ये तो ये जमीन पर ये आदमी रहता है, इसी का जमीन होगा। इसीलिए कहा जाता है कि कब्जा 10 में से 9 भाग यह प्रमाणित करता है कि वो स्वामित्व है, वह उसका स्वामी है। सिर्फ एक ही भाग बचता है उस व्यक्ति के लिए जो उसका ओरिजिनल ऑनर है। यानी आप समझ रहे हैं कि जब आप लड़ने जाते हैं तो 90% प्रमाण आपके पक्ष में है क्योंकि कब्जा है, और 10% प्रमाण उस व्यक्ति के पक्ष में है जिसके पास स्वामित्व है, क्योंकि स्वामित्व वाले के पास अधिकार का कागज है। लेकिन कानून ने उसको रिकॉग्निशन दिया है, कानून ने उसको राइट दिया है, तो प्रोटेक्ट उसके राइट को कौन करेगा? कानून करेगा। आपके पोजीशन को कानून प्रोटेक्ट नहीं करेगा। क्यों? कानून की नजर में उसके पास अधिकार है, आपके पास अधिकार नहीं है। इसलिए आज नहीं कल वो जीत जाएगा। लेकिन एक समस्या भी है। समस्या क्या है? अगर लंबे अरसे तक आप किसी जमीन पर कब्जा बरकरार रखते हैं तो जो ओरिजिनल ऑनर है उसके लिए कई रुकावटें, कई बाधाएं कानून की नजर में भी आएंगी और आपको कई फायदा, कई मुनाफा मिलेगा, क्योंकि आप लंबे समय से कब्जा बरकरार रखे हुए हैं, निर्विघ्न रूप से, शांतिपूर्ण रूप से, बगैर किसी अवरोध के।
इसलिए आपको उसका फायदा भी मिलेगा। कई बार आपने सुना होगा ना कि भाई सुखाधिकार होता है, बारह साल तक अगर आप किसी संपत्ति का उपयोग कर रहे हैं, रास्ते का उपभोग कर रहे हैं, तो उसको आपको सुखाधिकार के रूप में वो रास्ता आपका हो गया। तो इस प्रकार से कब्जा प्रथम दृष्टया प्रमाण है, चाहे वो विधितक कब्जा हो चाहे वो इलीगल कब्जा हो, यह मायने नहीं रखता है, लेकिन कब्जा आपके भौतिक नियंत्रण को दर्शाता है और आपके मानसिक इच्छा को दर्शाता है कि संपत्ति पर मेरा कब्जा है और दूसरा कोई आदमी इस पर उपयोग नहीं कर सकता है, उसको अपनी ताकत से वो रोक लेता है। तो साधारण सी बात है, जिसके पास भौतिक ताकत है वही तो कब्जा करता है, वही तो भौतिक नियंत्रण करता है। और जब वो भौतिक नियंत्रण करेगा, ताकतवर है, क्षमतावान है, शक्ति है, पावर है, तो ऑटोमेटिक दूसरे को वो अवरुद्ध करेगा, बाहरी हस्तक्षेप को रोकेगा। बोला ये मेरी जमीन है, यहां पर पानी नहीं गिराओ, यहां पर ये कूड़ा मत फेंको, यहां इसका उपयोग नहीं कर सकते हो। बात समझ गए? तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न को लिखेंगे। एक और प्रश्न है छोटा सा ही कि what is legal personality and what are the types of a person. इस पर भी मैंने कुछ पिछले प्रश्न में चर्चा किया था। मैंने आपको बताया था कि पर्सन लैटिन वर्ड पर्सोना से आया है, हिंदी में जिसको व्यक्ति कहते हैं। और कानून की दृष्टि में पर्सन किसको कहते हैं यह भी मैंने बताया था कि जिस प्राणी में अधिकार और कर्तव्य वहन करने की क्षमता होती है कानून की नजर में, वो पर्सन कहलाता है, वो व्यक्ति कहलाता है। इसका मतलब यह हो गया कि अधिकार और कर्तव्य दो मूल तत्व हैं किसी को व्यक्ति बनने के लिए, और अधिकार और कर्तव्य देने का शक्ति किसको है? कानून को, स्टेट को।
और जब वो अधिकार और कर्तव्य देने की शक्ति कानून को है, आप में अधिकार और कर्तव्य वहन करने की क्षमता है या नहीं है, कंपिटेंसी है या नहीं है, इसका भी डिसीजन कानून करेगा। तो इसका मतलब है कि कानून जिसको भी अधिकार और कर्तव्य दे देगा वो पर्सन हो जाएगा अकॉर्डिंग टू द लॉ. इसमें मैंने बताया था आपको कि पर्सन दो प्रकार के होते हैं, एक नेचुरल पर्सन। नेचुरल पर्सन का मतलब हो गया कि वह प्राणी, वह मानव जो जीवित हो, जिसमें मानव मात्र के गुण हो और जो अधिकार और कर्तव्य वहन करने की क्षमता रखता हो अकॉर्डिंग टू लॉ, वैसा प्रत्येक मानव, प्रत्येक जीवित प्राणी कानून की नजर में पर्सन है, दैट इज नेचुरल पर्सन, जैसे मैं, आप। लेकिन फिर मैं आपको याद दिला दूं कि चूंकि कानून के पास अधिकार और कर्तव्य देने की शक्ति, शक्ति है, वो क्षमता को परखता है, वही निर्णय करता है, तो ऐसी स्थिति में व्यक्तियों के कई समूहों को भी वो पर्सन बना देता है। यानी पर्सन बनाने के लिए पर्सनालिटी देना है, पर्सनालिटी के अंदर आ गया राइट्स एंड ड्यूटीज। तो व्यक्तियों के समूहों को, कई मूर्तियों को, कई विधिक संस्थाओं को, निगमों को, बैंकों को, कंपनियों को कानून की नजर में व्यक्ति बनाया जाता है। यानी अधिकार और कर्तव्य उसको दे दिया जाता है और वो एक व्यक्ति की तरह ही काम कर सकता है, अपने अधिकार और कर्तव्य का पालन और निर्वहन कर सकता है। सवाल यह उठता है कि ये तो स्पष्ट हो गया कि व्यक्ति दो प्रकार के होते हैं, यानी एक लीगल पर्सनालिटी क्या है और व्यक्ति दो प्रकार के होते हैं। मैं इस पर एक आध दो चीज बता दूं। यह बात सही है कि नेचुरल पर्सन होने के लिए मानव का जीवित होना आवश्यक है, लेकिन इसका एक अपवाद भी है, एक्सेप्शन भी है।
गर्भस्थ शिशु, अनबॉर्न चाइल्ड। अगर हिंदू विधि के अनुसार अगर किसी परिवार में पुश्तैनी संपत्ति का बंटवारा हो रहा है और उस वक्त कोई बच्चा अपनी मां के गर्भ में है तो उसको भी उस पर अधिकार मिलता है, उसका भी भाग निर्धारित होता है। लेकिन यह डिपेंड करता है ऑन कंडीशन। कंडीशन क्या है? कि उसका जन्म हो और वह जीवित रहे। इस प्रकार से यह एक्सेप्शन है कि अनबॉर्न चाइल्ड को भी हम लोग नेचुरल पर्सन के रूप में राइट्स एंड ड्यूटीज देते हैं। ठीक है, कंडीशन है कि उसका जन्म हो और वो जीवित रहे। अगर जीवित नहीं होगा तो ऐसे भी उसको राइट नहीं मिलेगा क्योंकि नेचुरल पर्सन हो नहीं पाएगा। लेकिन अब बात तो हुआ ना कि जिस वक्त उसको राइट्स दिया गया, संपत्ति में हिस्सा दिया गया, उस वक्त वो आदमी इस समाज में, इस संसार में अदृश्य था, दिखाई नहीं पड़ रहा था। लेकिन यह माना जाता है कि वो मां के गर्भ में एलाइव है, जीवित है। इसी तरह आप देखेंगे कि आमतौर पर हम लोग जब ऑनरशिप और पोजीशन की बात कर रहे थे तो उसमें एक शब्द है res nullius, N U L I U N U double L I U S, res nullius. Hindi है, हिंदी क्या है भाई? बोला स्वामी विहीन संपत्ति, यानी जिस संपत्ति का कोई स्वामी नहीं हो। तो जिस संपत्ति का कोई स्वामी नहीं है उस पर जो आदमी कब्जा जमा लेगा वो उसका स्वामी हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? क्यों? क्योंकि कब्जा जिसने जमाया 90% पावर उसको आ गया स्वामित्व का, और चूंकि उसके अगेंस्ट में कोई ऑनर नहीं है, कोई टाइटल होल्डर नहीं है जो उसके अगेंस्ट में लड़े, तो ऐसी स्थिति में वो होल एंड सोल ऑनर हो गया। ये छोटी-छोटी बातें मैंने आपको बताई और ये दोनों प्रश्न को तैयार कर लेंगे।
मैं जूरिस्प्रूडेंस के ऊपर एक दिन शॉर्ट नोट्स वगैरह को लेकर के क्लास एक दूंगा, लेकिन अभी तक जितना प्रश्न हुआ है इसको अगर आप तैयार कर लें, बार बार सुनें और थोड़ा सा अध्ययन करें और क्लास को ध्यान रखें तो आप अच्छे ढंग से नोट्स तैयार करके एग्जामिनेशन के लिए तैयार रहें। इस बीच में कुछ बच्चों ने हमें फोन किया और बड़ा ही अटपटा सा सवाल पूछा, कहा कि सर हम लोग तैयारी करें या छोड़ दें, क्योंकि हम लोग को प्रमोटेड कर दिया जाएगा क्या? मैंने पूछा कि बाबू आप सेवंथ और एट क्लास के बच्चे नहीं हैं, आप प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं और हिंदुस्तान में यही एक ऐसा कोर्स है LL.B, जिसको करने के बाद आप एडवोकेट एक्ट के अनुसार रजिस्ट्रेशन करा के एडवोकेट होते हैं। और यह ऐसा प्रोफेशन है जिसमें एक रुपया पर डे से लेकर के एक करोड़ रुपया पर डे तक आप कमा सकते हैं। तो बगैर एग्जामिनेशन के प्रमोटेड होके डिग्री कैसे मिल जाएगा? तो मैंने कहा इस तरह के अफवाहों पर ध्यान ना दें। जब एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा, जुलाई में हो जाए, अगस्त में हो जाए, तो आपका एग्जाम होगा, आप तैयार रहें। ये जो इतना मेहनत करके आपको क्लासेस दिया जा रहा है, सभी टीचर लगे हुए हैं, इतने प्रश्नों को तैयार कीजिए और मजबूती के साथ एग्जाम दीजिए। और एग्जामिनेशन हॉल में जब बच्चे जाते हैं तैयार होकर, तो ठीक उसी प्रकार लगता है जैसे शेर अपने शिकार को देखकर झपटने के लिए तैयार हो। तो अच्छे स्टूडेंट तैयार होकर जाते हैं, शेर की तरह एग्जामिनेशन हॉल में घुसते ही, प्रश्न को देखते ही इस तरह से लिखना चालू करते हैं, मालूम हो शेर अपने शिकार पर झपट्टा मार रहा हो। तो इसके लिए शक्ति चाहिए, और शक्ति मतलब कौन सा शक्ति? शरीर का शक्ति नहीं, मानसिक शक्ति। और मानसिक शक्ति किससे पैदा होती है? अध्ययन से। मेहनत कीजिए, पढ़िए, याद कीजिए, लिखने की आदत डालिए, तो आप सफलता अवश्य पाएंगे। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। अगले क्लास में मैं फिर मिलूंगा, तब तक ध्यान रखें।